आम आदमी पार्टी के बड़े नेता एक एक कर जेल जा रहे हैं। राजनीति से भ्रष्टाचार खत्म करने आए लोग अब खुद भ्रष्टाचार के आरोप में जेल जा रहे हैं। वहीं आप नेताओं पर हो रही कार्रवाई को Kejriwal एंड कंपनी बदले की भावना से की जा रही कार्रवाई बता रहे हैं, लेकिन आप नेता ये बात कोर्ट को नहीं समझा पा रहे हैं, क्योंकि कोर्ट में जज साहब तो सबूतों के आधार पर फैसले लेते हैं और सबूत आप नेताओं के खिलाफ है। ये दावा ED और सीबीआई ताल ठोक कर कर रही है। ऐसे में कोर्ट से आप नेताओं को जमानत नहीं मिल रही है। अब ED के हाथ जो सबूत लगा है वो आपका सारा खेल खराब कर सकता है। सत्येंद्र जैन, Manish Sisodia और Sanjay Singh के बाद अब आपके दूसरे नेताओं पर भी शिकंजा कस गया है, क्योंकि ED को बड़ा सबूत मिल गया है। मतलब अब आने वाले समय में आप नेताओं पर कार्रवाई और तेज हो सकती है। इस खबर में आपको आगे बताएंगे कि ED के हाथ क्या सबूत लगा है और कैसे Sanjay Singh को कोर्ट से लगा है झटका। वहीं इसके अलावा इस खबर में Rahul Gandhi के बारे में भी बात करेंगे कि कैसे Rahul Gandhi की वजह से congress की हो गई है फजीहत और कैसे congress को लग सकता है बड़ा झटका। तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Arvind Kejriwal और आपके लिए गले की फांस बन चुकी नई शराब नीति आपको लगातार झटके दे रही है। Kejriwal साहब और उनकी पार्टी जिस तेजी से आगे बढ़ रही थी, उसके सामने उन्हीं का बनाया भ्रष्टाचार का स्पीड ब्रेकर आ गया है। Kejriwal और उनके नेता कहते थे कि देखिए हम भ्रष्टाचार को रोकने के लिए आए हैं, लेकिन जनता को क्या ही पता था कि जिस Kejriwal साहब और आपको वो दूध से धुला हुआ मान रहे हैं, वही असली किंगपिन है भ्रष्टाचार के। जिन नेताओं और राजनीतिक दलों को Kejriwal भ्रष्टाचार के किंगपिन मानते थे, आज उन्हीं के साथ वो गले लग रहे हैं। गाल बजाना एक बात है, लेकिन स्थिरता से और ईमानदारी से काम करना दूसरी बात होती है। Sanjay Singh जो सभी राजनीतिक मर्यादा को तोड़कर देश के प्रधानमंत्री के खिलाफ अनर्गल आलाप करते थे, आज वो कोर्ट में भ्रष्टाचार के आरोप में खड़े हैं। Sanjay Singh को ED ने 5 अक्टूबर को गिरफ्तार किया था, जिसके बाद 10 अक्टूबर को Sanjay Singh कोर्ट के सामने अपनी जमानत की अर्जी लेकर पेश हुए, लेकिन ED ने ऐसा केस बनाया कि Sanjay Singh को फिर से हिरासत में ही जाना पड़ा है। कोर्ट ने Sanjay Singh को 13 अक्टूबर तक के लिए हिरासत में ही रहने का आदेश दे दिया कि अभी कुछ दिन और बिताएं जेल में। दरअसल शराब घोटाले में गिरफ्तार किए गए आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh को प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने मंगलवार को कोर्ट में पेश किया और ED ने फिर से कोर्ट से Sanjay Singh की रिमांड मांगी, जिसके बाद कोर्ट ने Sanjay Singh को 13 अक्टूबर तक के लिए ED की हिरासत में भेज दिया। जांच एजेंसी ने कोर्ट को बताया कि Sanjay Singh जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं और सवालों के ठीक से जवाब नहीं दे रहे हैं। वो फोन से बरामद डेटा के बारे में भी नहीं बता रहे हैं। वहीं अदालत में Sanjay Singh की ओर से उनके वकील ने ED से कहा कि मैं आपके काल्पनिक आरोपों को स्वीकार नहीं करूंगा। वहीं ED ने कोर्ट को बताया कि इस मामले में रिश्वत मांगे जाने के सबूत ED के पास हैं। ED ने कहा कि शराब व्यापारियों के लाइसेंस को क्लियर करने के लिए घूस मांगी गई थी। वहीं कोर्ट में पेशी के वक्त Sanjay Singh ने PM Modi पर यातनाएं देने का आरोप लगाया। वो कोर्ट रूम के गेट तक PM Modi के खिलाफ बोलते रहे। इस पर नाराजगी जाहिर करते हुए कोर्ट ने Sanjay Singh से कहा कि वो पेशी के दौरान मीडिया को इंटरव्यू ना दे, इससे सुरक्षा को लेकर समस्याएं पैदा होती है। कोर्ट ने मीडिया से भी कहा कि Sanjay Singh से सवाल ना पूछे जाएं। बता दें कि पेशी से पहले Sanjay Singh ने PM Modi पर टिप्पणी की और कहा कि वो उनकी यातनाओं का पैमाना देखना चाहते हैं। Sanjay Singh ने कहा कि प्रधानमंत्री मेरे खिलाफ बच्चों का खेल खेल रहे हैं।
मैं उनकी यातना का पैमाना चेक करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि वो यातना दें जितना दे सकते हैं। जितने बेईमान हैं देश के, लाखों करोड़ लूटने वाले सब Modi के साथ हैं। जो ईमानदार हैं, जो उनके खिलाफ हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। तो देखा आपने कैसे पेशी के दौरान Sanjay Singh PM Modi के खिलाफ मीडिया से बोल रहे थे, लेकिन कोर्ट ने उन्हें ऐसा करने से मना कर दिया। वहीं सवाल है कि Sanjay Singh अगर इतने ही ईमानदार हैं तो उन्हें कोर्ट से जमानत क्यों नहीं मिल रही है। Sanjay Singh को समझ नहीं आ रहा है कि बात निकली है तो दूर तलक जाएगी। इंडी गठबंधन बनने के बाद भी फिलहाल कांग्रेस के लिए कुछ भी अच्छा होता नहीं दिख रहा है। गठबंधन बनने के बाद भी आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस को जोर का झटका धीरे से दिया है। ऐसा लग रहा है जैसे Kejriwal इस बार कांग्रेस का खेल खराब करके ही दम लेंगे। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 के लिए देश में एक इंडी ब्लॉक बना है, जो ये दावा कर रहा है कि हम हर हाल में जीत जाएंगे। लेकिन विडंबना यह है कि गठबंधन के घटक दल ही एक दूसरे के दुश्मन बने बैठे हैं। कांग्रेस की राजनीतिक जमीन की कई राज्य में कब्र खोदने वाली आपने फिर से कांग्रेस को डेंट देने का मन बना लिया है। Kejriwal जो देश में राजनीतिक पर्यटन के लिए कुख्यात हैं, वो फिर से पूरी राजनीतिक शक्ति के साथ कांग्रेस की नींद उड़ाएंगे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि अगले महीने नवंबर में होने वाले राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के चुनाव में दो ही मुख्य विपक्षी दल है, कांग्रेस और BJP. लेकिन आम आदमी पार्टी के चुनावी मैदान में कूदने से चुनाव रोमांचक हो गए हैं। लेकिन हम सब जानते हैं कि कांग्रेस को आप ही डेंट करती है, क्योंकि BJP का वोट बैंक तो BJP के साथ ही जुड़ी रहती है। दरअसल भारतीय चुनाव आयोग ने सोमवार को देश के पांच राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद सभी राजनीतिक पार्टियां पूरी ताकत से फॉर्म में आ चुकी है। BJP और कांग्रेस दोनों पार्टियां जीत के दावे कर रही है। वहीं कांग्रेस का खेल खराब करने के लिए आम आदमी पार्टी भी तैयार है। पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal का कहना है कि हम राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में पूरी ताकत से लड़ेंगे। Kejriwal ने यह भी कहा कि जल्द ही उम्मीदवारों के नाम घोषित किए जाएंगे। चुनाव के लिए आपकी तैयारी के बारे में पूछे जाने पर Kejriwal ने कहा कि हम राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में पूरी ताकत से चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। वहीं Kejriwal से जब पूछा गया कि क्या उनकी पार्टी India ब्लॉक के हिस्से के रूप में चुनाव लड़ेगी, तो उन्होंने कहा कि जो भी होगा उससे अवगत कराया जाएगा। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने घोषणा की है कि मिजोरम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना में विधानसभा चुनाव 7 नवंबर से अलग-अलग दिनों में होंगे और वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी। खास बात यह है कि छत्तीसगढ़ को छोड़कर सभी राज्यों में एक ही चरण में मतदान होगा। कांग्रेस को चुनाव में जितना अधिक नुकसान BJP से नहीं होगा, उससे अधिक आपसे होगा, क्योंकि इससे पहले भी गुजरात, गोवा और उत्तराखंड के चुनाव में आपने कांग्रेस के वोट बैंक में सेंध लगाकर कांग्रेस को काफी नुकसान पहुंचाया है। हालांकि उन राज्यों के चुनाव में कांग्रेस ये कहती थी कि आप BJP की बी टीम है, लेकिन इंडी गठबंधन बनने के बाद अब सब कुछ साफ हो चुका है कि कौन किसके टीम में है। ऐसे में अब जब इन राज्यों के चुनाव प्रचार के दौरान Kejriwal कांग्रेस के खिलाफ बयान देंगे तो कांग्रेस के नेता इस बार ये भी नहीं कह पाएंगे कि आप BJP की बी टीम है।
PM Modi की मजबूत छवि से मुकाबला करने के लिए विपक्षी दल एकजुट हो चुके हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे विपक्षी दल के लिए एकजुट होकर भी Modi से मुकाबला करना काफी मुश्किल है। वहीं एकजुट होने के बाद भी विपक्षी दल अंदर से एक दूसरे के खिलाफ ही नजर आ रहे हैं। हालांकि लोकसभा चुनाव से पहले अगले महीने होने वाले पांच राज्यों के चुनाव में कांग्रेस को झटका लगता दिख रहा है और BJP बाजी मारती दिख रही है। चुनाव आयोग ने आगामी पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा कर दी है, जिसके बाद चुनावी राज्यों में सरगर्मी तेज हो गई है। सभी दल सियासी समीकरण साधने में लगे हुए हैं। सभी दल सत्ता पर कब्जा करना चाहते हैं, लेकिन लड़ाई तो मुख्य तौर पर दो ही दलों में है और वो दल है BJP और कांग्रेस। राजस्थान में परंपरा रही है कि हर पांच साल में जनता अपनी सरकार बदल देती है, लेकिन इस बार कांग्रेस को उम्मीद है कि राजस्थान की ये परंपरा वो तोड़ने में कामयाब रहेगी। तो वहीं दूसरी ओर BJP को लगता है कि जनता इस बार कमल का साथ देगी। तमाम राजनीतिक समीकरण और कयासों के बीच जनता किसका साथ देगी, ये बात निकलकर सामने आ रही है। दरअसल राजस्थान में विधानसभा की सभी 200 सीटों पर एक चरण में वोटिंग होगी। राज्य में विधानसभा चुनाव के लिए 23 नवंबर को वोटिंग होगी और नतीजे 3 दिसंबर को घोषित किए जाएंगे। वहीं राजस्थान में किए गए इस ओपिनियन पोल में पूछा गया कि जनता कांग्रेस की सरकार को वापसी दिलाएगी या फिर PM Modi के चेहरे पर BJP को सत्ता के शिखर तक पहुंचाएगी। ऐसे में इसको लेकर जनता की तरफ से जो जवाब मिला है वो कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि राजस्थान की जनता के मुताबिक BJP इस बार राजस्थान में बाजी मारती हुई दिखाई दे रही है। सर्वे के मुताबिक इस बार राजस्थान की 200 सीटों में से कांग्रेस को उनसठ से उनहत्तर सीटें, BJP को 127 से एक जबकि अन्य के खाते में दो से छह सीटें जा सकती है। अगर वोट शेयर की बात करें तो ताजा सर्वे के मुताबिक इस बार राजस्थान में कांग्रेस को बयालीस फीसदी, BJP को सैंतालीस फीसदी, जबकि अन्य के खाते में ग्यारह फीसदी वोट आता दिख रहा है। राजस्थान में पिछले लगभग तीन दशक से हर विधानसभा में सरकार बदलने की परिपाटी है और यहां एक बार फिर सत्तारूढ़ कांग्रेस और विपक्षी दल BJP के बीच सीधा मुकाबला रहने की संभावना है। वहीं कांग्रेस को भी मालूम है कि राजस्थान में उनकी सरकार जा रही है। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने पिछले महीने कहा था कि राजस्थान में विधानसभा चुनाव में मुकाबला बहुत करीबी रहेगा। ये कहते हुए उन्होंने एक तरह से संकेत दिया था कि वो राजस्थान में अपनी पार्टी के दोबारा सरकार बनाने को लेकर अन्य राज्यों की तुलना में अधिक आश्वस्त नहीं है। राज्य की परिपाटी को देखते हुए हो सकता है कि कांग्रेस नेता का यह आकलन सही साबित हो। वहीं जनता को लुभाने के लिए सीएम अशोक गहलोत ने खूब वादे भी किए थे और चुनाव से ठीक पहले सीएम गहलोत ने जनता के लिए सरकारी खजाना भी खोल दिया था। लेकिन ताजा सर्वे के मुताबिक सीएम गहलोत का सभी दांव फेल होता दिख रहा है और राजस्थान में BJP की वापसी लगभग लगभग तय मानी जा रही है।
Rahul Gandhi ने इस बार BJP को खुश कर दिया है। एक बार फिर Rahul Gandhi ने कुछ ऐसा कर दिया है कि BJP के नेता खुशी से झूम उठे हैं। तो वहीं कांग्रेस के नेता ये सोच रहे होंगे कि राहुल बाबा ने ये क्या कर दिया। Rahul Gandhi जो अपने आप को देश का भावी प्रधानमंत्री के रूप में देखते हैं, उनका अधीरपन की वजह से कांग्रेस को फिर असहज स्थिति में जाना पड़ गया है। Rahul Gandhi कई बार ऐसी आतुरता दिखा देते हैं कि पूरी कांग्रेस सोचती होगी कि आखिर क्यों ही हमने अपने स्वामी को प्रेस वार्ता के लिए बिठा दिया है। कांग्रेस नेता के अधीरपन की वजह से उन्हें फिर से राजनीतिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। कांग्रेस के स्वामी Rahul Gandhi ने फिर से अपने अधीरपन की वजह से कांग्रेस को दो राज्यों का नुकसान करा दिया है। दरअसल जातीय जनगणना को लेकर कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की प्रेस वार्ता के दौरान एक बार फिर उनकी जुबान फिसलती हुई नजर आई। हाल ही में राजस्थान सहित चार अन्य राज्यों के चुनाव की तारीखों का ऐलान किया गया है, लेकिन दूसरी तरफ राहुल की जुबान फिसलने से कांग्रेस को तगड़ा झटका लग सकता है। दरअसल Rahul Gandhi ने प्रेस वार्ता के दौरान BJP पर हमला करते हुए कहा कि राजस्थान में उनकी सरकार जा रही है। इतना ही नहीं, उन्होंने छत्तीसगढ़ का भी नाम लिया, जबकि दोनों राज्यों में कांग्रेस की सरकार फिलहाल मौजूद है। राहुल ने जैसे ही प्रेस वार्ता में ये कहा कि राजस्थान और छत्तीसगढ़ में सरकार जा रही है, उसके तुरंत बाद राहुल ने अपनी बात को सही किया और माफी मांगी, लेकिन वहां मौजूद सभी पत्रकार हंसने लगे। कांग्रेस की ओर से की गई प्रेस वार्ता के दौरान Rahul Gandhi ने कहा कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना की सरकार जा रही है, जबकि मध्य प्रदेश में तो BJP की सरकार है और राजस्थान, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है। इसके तुरंत बाद राहुल ने अपने शब्दों को सही करते हुए माफी मांगी और कहा कि सॉरी, उल्टा बोल दिया। वहीं अब राहुल का ये बयान खूब वायरल हो रहा है। BJP और उसके समर्थक राहुल के इस वीडियो को शेयर कर तंज कस रहे हैं। वहीं उनकी जुबान फिसलने का वीडियो शेयर कर BJP ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर चुटकी लेते हुए कहा कि Rahul Gandhi ने हार स्वीकार कर ली है। BJP ने एक्स पर राहुल का वीडियो शेयर कर लिखा है कि Rahul Gandhi ने स्वीकार कर लिया, राजस्थान और छत्तीसगढ़ से जा रही है कांग्रेस सरकार। वहीं इससे पहले भी Rahul Gandhi का एक बयान चर्चाओं में रहा था। राहुल ने हाल ही में कुछ समय पहले बयान देते हुए कहा था कि मध्य प्रदेश, तेलंगाना और छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की जीत पक्की है, लेकिन उन्होंने राजस्थान में कांग्रेस की जीत को लेकर संशय प्रकट किया था। उन्होंने कहा था कि हम राजस्थान में जीत के करीब हैं, राजस्थान में करीबी मुकाबला है। Rahul Gandhi के इस बयान को लेकर कांग्रेस की सियासत में जमकर हड़कंप भी मचा था। वहीं अब राजस्थान और छत्तीसगढ़ पर उल्टा बयान देकर राहुल ने कांग्रेस की फजीहत करवा दी है। Rahul Gandhi हमेशा से ही ऐसा सेल्फ गोल कर देते हैं और फिर उसका अंजाम कांग्रेस को भुगतना पड़ जाता है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।